आजादी के अमरित काव में 2047 में जब देश आजादी के 100 साल मनाएगा उस समय दुनिया में भारत का तिरंगा जंडा विक्सित भारत का तिरंगा जंडा होना चाहिए रत्ती भर भी हमें रुकना नहीं है पीशे नियाटना है और इसके लिए सुचीता पारदर्शीता और निस्पक्षता ये पहली आप मजबूती की ज़रूरत है हमें उस मजबूती को जितना जादा खात पानी दे सकते हैं संस्थाओं के माद्देैश देख सकते हैं नागरी के नाते दे सकते हैं परिवार के नाते दे सकते हैं यह हमारा स्मूहिक दाईतव होना चाहिए और इसलिए पिसले 45 साल का इतिहाद देखिए भारत के सामर्थ में कोई कमी नहीं थी अरे जो देश कभी सोना की चिडिया कहा जाता था वो देश क्यों न फिर से उस सामर्थ को लेकर के खड़ा हो सकता है मेरा तूट विश्वास है साथियो मेरे प्यप परिवार जनो मेरा अखंड अतूच एक न मनाएगा मेरा देश विक्सिद भारत बन के रहेगा और यह मैं मेरे देश की सामर्थ के अधार पर कह रहा हूं मेरे उपलब्द समसादनों के अधार पर कह रहा हूं और सबसे जादा पीस से कम आयू वाली मेरी युवास शक्ति के भरों से कह रहा हूं मेरी माता और बेहनो अगर कोई रुकावट है कि कुछ विकृतियां पिछले 75 सान में ऐसे घर कर गई है हमारी समाज ववस्ता का ऐसा हिस्सा बन गई है कि कभी-कभी तो हम आँख भी बंद कर देते हैं अब आँख बंद करने का सबय नहीं है अगर सपनों को सिद्ध करना है संकल्प को पार करना है तो हमें यह आँख में छोली बंद करके आँख में आँख मिलां करके तीन बुराईयों से लड़ना बहुत समय की मांग है हमारे देश की सारी समझाओं की जड़ में प्रस्टाचार ने दिमक की तरह देश की सारी व्यवस्ताओं को देश के समर्थ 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 को पूरी तरह नोच लिगा है प्रस्टाचार से मुक्ति प्रस्टाचार के खिलाब जंग हर जी काई में हर छेत्र बै और मैं देश वासियों मेरे प्रिये परिवार जनों ये मोदी के जीवन का कमिट्मेंट है कि मैं प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई लड़ता रखूंगा दूसरा हमारे देश को नोच लिया है परिवार बाद ने इस परिवार बाद ने देश को जिस प्रकार जे जकड के रखा है उसने देश के लोगों का हक चिना है और तीसरी बुराई तुस्त्री करण की है यह तुस्त्री करणे भी देश के मुल्फ। चिंतन को देश के सर्वसमासवैशण हमारे राष्ट्रेश चरित्र को दाग लगा दिये हैं तेस नाश कर दिया है इन लोगों ने और इसलिए मेरे प्यारे देशवासियों, इसलिए मेरे प्यारे परिवार्जनों हमें इन तीन बुराईयों के खिलाफ पूरे सामर्थक ऐसार लड़ना है प्रस्त्राचार, परिवारबाद, तुस्ट्री करन ये चुनोतियां हमारे ये ऐसी चीजे पनपी है जो हमारे देश के लोगों का जो आकांचाए उसका दमन करती है हमारे देश के कुछ लोगों के पाद जो थोटा बोटा सामरत है उसका शोशन करती है ये ऐसी चीजे हैं जो हमारे लोगों के आशा आकांचाओं को सवाल या निसान में गार देती है हमारे गरीब हो हमारे दलीत हो हमारे पिछड़े हो हमारे पसमांदा हो हमारे आदिवासी भाई बहन हो हमारी माताए बहने हो हमने सबने उनके हकों के लिए इन तीन बुराईयों से मुक्ति पानी है हमें प्रस्टाचार के खिलाब एक नफरत का वाहूल बनाना है जैसे गंदकी हमें नफरत करते हैं मन में गंदकी पसंद नहीं है यह सारवजनिक जीवन की इससे बड़ी कोई गंदकी नहीं हो सकती और इतने हमारे स्वचता अभियान को एक नया मोड ये भी देना है कि हमें से मुक्ति पानी है सरकार टेकनोलोजी से प्रस्टाचार की मुक्ति के लिए बहुत प्रयास कर रही है आपको जानकर कहरानी होगी इस देश में है पिछले नौश साल में एक काम मैंने ऐसे कि आकरा सुने को तो लोग है कि मुदी ऐसा करता है जैसे तस करोड लोग करीब कर जो गलत फाइदा उठाते वो मैंने रोग दिया तो आपने से कोई कहेगा आपने लोगों सन्याय कर दिया जी नहीं यह दस लोग करोड कौन लोग थे यह दस करोड वो लोग थे जिनका जन्म ही नहीं हुआ था और उनके नाम पर उनके वीड़ों हो जाते थे वो बृद्ध हो जाते थे वो दिव्यांग हो जाते थे फाइदे लिए जाते थे दस करोड़े से बेनामी जो चीजे चलती थी उसको रोकने का पवित्र काम प्रस्टाचारियों की संपत्ति जो हमने जब्त किये नहीं वो पहले की तुल्ला में 20 गुना जादा की है मेरे प्यारे परिवार जनों यह आपकी कमाई का पैसा लोग लेकर के भागे थे 20 गुना जादा संपत्ति को जब्त करनेगा और इसने लोगों की मेरे प्रतिन नाराज़ी होना बहुत स्वाबाविक है लेकिन मुझे प्रस्टाचार के खिलाब की लड़ाई को आगे बढ़ाना है हमारे सरकारी व्यवत्ता ने पहले केमेरा के सामने तो कुछ हो जाता था लेकिन बाद में चीज़े अटक जाती थी हमने पहले की तुर्णा में कई गुना जादा अदालत में चार्शिट की है और अब जमानते भी नहीं मिलती है वैसी पक्की व्यवस्ता को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि हम इमानदारी से ब्रस्टाचार के खिलाब रड़ रहे हैं आज परिवारवात और तुष्टिकरन इसने देश का बहुत बड़ा दुर्भागी किया है अब लोक्तंत्र में यह कैसे हो सकता है कि पॉलिटिकल पार्टी और मैं विशेद बल दे रहा हूं पॉलिटिकल पार्टी आज मेरे देश के लोक्तंत्र में ऐसी विकृति आई है जो कभी भारत के लोक्तंत्र को मजबूती नहीं दे सकती और वो क्या है विमारी ? परिवारवाधी पार्टी और उनका तो मंत्र क्या है ? पार्टी of the family, by the family and for the family, इनका तो जीवन मंत्र यही है कि उनकी पोलिटिकल पार्टी, उनका राजनितिक दल परिवार का परिवार के द्वारा और परिवार के लिए परिवारवाद और भाई भतिजावाद प्रतिभाओं के दुश्मन होते हैं, योग्यता को नकारते हैं, सामर्था को स्फिकार नहीं करते हैं, और इसलिए परिवारवाद इस देश के लोगतंत्र की मजबूति के लिए उसकी मुक्ति जरूरी है सर्वजन हिताए, सर्वजन सुखाए, हर किसी को हक मिले इसलिए और सामाजिक न्याय के लिए भी ये बहुत अरुआँ उसी प्रकारते तुष्टी करण, तुष्टी करण ने सामाजिक न्याय का सबसे बड़ा नुक्सान किया अगर सामाजिक न्याय को तबाग किसे ने किया है तो ये तुष्टी करण की सोच, तुष्टी करण की राजनिती, तुष्टी करण का सरकारी योजनाओं का तरीका इसने सामाजिक न्याय को मोत के घाट उतार दिया है और इसलिए हमें तुष्टी करन प्रस्टाचार यह विकास का सबसे बड़ा दुश्मन है अगर देश विकास चाहता है देश 2047 विक्सित भारत का सपना का साकार करना चाहता है तो हमारे लिए आवश्चक है कि हम किसी भी हालत में देश में प्रस्टाचार को सहन नहीं हमें कर दो हमें तो हमें कर दो हमें कर दो हादी कर दो budget दो Son